हे गाइस, मैं हूं Tushar Sahu and welcome to my channel. दोस्तों, जैसे कि आप अभी देख रहे हैं, हमारे पास में Mahindra Bolero B6 है लेटेस्ट वाली, और भाई इसमें लगाई गई है सारी लेटेस्ट एसेसरीज जो कि अभी यहाँ पर मैं वीडियो में बताने वाला हूँ, तो वीडियो में बने रहिए मेरे साथ।
दोस्तों जैसे कि आप अभी देख रहे हैं हमारे पास में all new Mahindra Bolero B six variant गाड़ी है और इस गाड़ी के अंदर सारी लेटेस्ट एसेसरीज डाली गई है भाई। तो फर्स्ट ऑफ ऑल यहाँ देखिए व्हाइट कलर की हमारी गाड़ी जिसपे बोलेरो बी सिक्स का काफ़ी बढ़िया बॉडी ग्राफिक्स आपको देखने को मिलेगा। इसी के अलावा यहाँ पर बैक साइड में स्टेपनी पे आपको देखिए यहाँ तो महिंद्रा का न्यू लोगो मिलेगा, बी सिक्स की बैजिंग मिलेगी। तो चलिए इस गाड़ी के अंदर सारी लेटेस्ट एसेसरीज जो डाली गई है उसकी मैं जानकारी आपको देता हूँ। तो first of all front side से इसकी शुरुआत करेंगे तो सबसे पहले आप यहाँ देखिए महिंद्रा का न्यू लोगो ग्रिल पे आपको देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर भाई बम्पर की प्रोटेक्शन के लिए डबल गार्ड लगाए गए हैं। तो फर्स्ट ऑफ ऑल यहाँ देखेंगे इसमें एबीएस गार्ड के साथ साथ स्टील गार्ड का इंस्टॉलेशन किया गया है, क्रोम किट लगाया गया है और एलईडी फॉग लैंप्स का इंस्टॉलेशन किया गया है। तो यहाँ पर आप देखेंगे ये जो है भाई ये एलईडी फॉग लैंप्स है और यहाँ ये आप देख रहे हैं ब्लैक एंड सिल्वर कॉम्बिनेशन का ये है भाई एबीएस गार्ड जो कि इस गाड़ी के अंदर लगाया गया है। तो आप देख सकते हैं प्रॉपर फिटमेंट के साथ में यहाँ पर इसका इंस्टॉलेशन किया गया है। इसे एबीएस गार्ड कहा जाता है। बोलेरो बी सिक्स के लिए प्रॉपर आपको मिलता है। यहाँ देखिए इसकी क्वालिटी एकदम प्रॉपर है और ये जो आपकी गाड़ी का बम्पर है उसमें जाके प्रॉपरली फिट हो जाता है। तो आप सिंपल एबीएस गार्ड भी लगा सकते हैं, लेकिन अभी आप यहाँ देखिए एबीएस गार्ड के साथ साथ यहाँ पर फ्रंट स्टील गार्ड का भी इंस्टॉलेशन किया गया है जो कि बम्पर की डबल प्रोटेक्शन कर देता है। तो यहाँ पर देखिए आप यदि विलेज वगैरह में रहते हैं और वहाँ पर ज़्यादा आपको खतरा रहता है कि भाई जो बम्पर गार्ड है वो हमारा डैमेज हो सकता है, तो उसके लिए स्टील गार्ड लगा सकते हैं। लेकिन यहाँ देखिए यहाँ पर एबीएस गार्ड के ऊपर में ये स्टील गार्ड लगाया गया है और नीचे में देखिए क्लैंप की मदद से इसे होल्ड किया गया है। तो प्रॉपर ये बोलेरो बी सिक्स के लिए आपको मिल जाता है आफ्टर मार्केट एबीएस गार्ड और फ्रंट स्टील गार्ड। यहाँ आप देखें एबीएस गार्ड के अंदर बोलेरो की काफ़ी बढ़िया बैजिंग भी देखने को मिलेगी। ब्लैक एंड सिल्वर कॉम्बिनेशन का फ्रंट इसमें एबीएस गार्ड लगा है और यहाँ पर आप देखेंगे ब्लैक एंड सिल्वर कॉम्बिनेशन का ही यहाँ पर फ्रंट स्टील गार्ड लगा है। चलिए अब बात करेंगे फॉग लैंप्स की। तो यहाँ देखिए एलईडी फॉग लैंप्स यहाँ लगाया गया है, व्हाइट कलर का एलईडी इसमें आउटपुट में आपको देखने को मिलता है। तो इसमें ऑन करके बताऊँ तो यहाँ देखिए व्हाइट कलर का लाइट आपको आउटपुट में देखने को मिलेगा। काफ़ी बढ़िया इसका रिस्पॉन्स है। आपने नई गाड़ी ली है तो ये वाला आप लगा सकते हैं, एशियन कंपनी का ये होता है और लुकिंग वाइज बहुत ही बढ़िया है। इसका ब्राइटनेस भी काफ़ी ज़बरदस्त रहता है। तो आप यहाँ देख सकते हैं हेडलाइट येलो कलर के और नीचे के फॉग लैम्प जो एलईडी वाले व्हाइट कलर के आपको यहाँ देखने को मिल जाएंगे। तो भाई यहाँ आप देखेंगे फ्रंट साइड में जो चीज़ लगाई गई है वो है इस गाड़ी का front ABS guard, front steel guard. अब बात करेंगे इस गाड़ी के क्रोम किट कॉम्बो पैक की। तो इसमें क्रोम किट में सारा क्रोम एलिमेंट्स आपको मिल जाता है। तो चलिए वन बाय वन मैं आपको बताता हूँ। तो यहाँ देखेंगे समय पहले फ्रंट साइड में यहाँ पर हेडलाइट का क्रोम लगाया गया। तो यहाँ देखिए हेडलाइट क्रोम यहाँ आप देख सकते हैं, ये सिल्वर कलर का जो हेडलाइट क्रोम है प्रॉपर आता है बोलेरो बी सिक्स के लिए। तो ये जो क्रोम होता है ये सारा क्रोम किट कॉम्बो पैक के अंदर मिलता है, जिसमें सारे एलिमेंट्स रहते हैं। आप इसे खुद भी लगा सकते हैं। रियर साइड में थ्री एम टेप रहता है, उसे निकाल के आपको सिर्फ चिपकाना रहता है। यहाँ देखिए महिंद्रा का न्यू लोगो आपको मिल गया। दोनों साइड के हेडलाइट के क्रोम्स यहाँ पर आपको मिल जाते हैं। अब इसी के अलावा फ्रंट साइड में जो फॉग लैम्प लगा है उसका क्रोम भी आपको देखने को मिल जाएगा। यहाँ देखिए फॉग लैम्प क्रोम भी यहाँ पर लगाया गया है। आप चाहे तो यहाँ पर डी आर एल्स भी डाल सकते हैं, इसका डी आर एल आता है, काफ़ी बढ़िया रहता है, तो वो भी आप लगा सकते हैं फॉग लैम्प डी आर एल। अभी देखेंगे यहाँ पर हेडलाइट क्रोम और फॉग लैम्प क्रोम यहाँ पर आपको देखने को मिल जाते हैं। तो फ्रंट में ये चीज़ आप लगा सकते हैं। अब हम बात करेंगे और भी जो क्रोम एलिमेंट्स इसके आते हैं उसकी बात करें तो यहाँ देखिए साइड मिरर जो क्रोम है वो भी आपको मिल जाता है। दोनों साइड के साइड मिरर क्रोम आपको कॉम्बो पैक के अंदर मिलते हैं। डोर हैंडल क्रोम यहाँ पर आप देख सकते हैं, डोर हैंडल क्रोम चारों ही डोर के डोर हैंडल क्रोम आपको मिल जाएंगे। यहाँ पर इसका इंस्टॉलेशन किया गया है। यहाँ वेंटिलेटर जो क्रोम है वो मिल जाएगा। यहाँ बैक साइड में आपका जो टेल लैम्प लगा है उसका क्रोम यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा। इसी के अलावा door handle chrome, back side का जो डोर है उसका हैंडल क्रोम आपको यहाँ पर मिल जाता है, यहाँ पर देख सकते हैं आप। और ये है स्टेपनी कवर क्रोम, तो यहाँ देखिए बोलेरो का बोल्ड लेटर में स्टेपनी क्रोम यहाँ पर आपको मिल जाता है। इसके अलावा यहाँ पर दोनों साइड के टेल लैम्प क्रोम का इंस्टॉलेशन किया है जो कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। तो ये सारे क्रोम एलिमेंट्स आपको बोलेरो बी सिक्स के मिल जाते हैं, नई वाली जो आपने अभी रिसेंटली परचेस की होगी, ventilator chrome, door handle chrome, तो ये सारे क्रोम एलिमेंट्स आपको मिल जाते हैं बोलेरो बी सिक्स के लिए। चलिए ये हो गया हमारे क्रोम एलिमेंट्स जो कि मैंने आपको बताया। इसके अलावा जो नेक्स्ट एसेसरीज लगी है भाई इस गाड़ी के बैक साइड में लगी है, तो बैक साइड में आपको देखने को मिल जाएगा इस गाड़ी का स्पॉइलर जो कि काफ़ी बढ़िया है, अट्रैक्टिव है। बोलेरो बी सिक्स के लिए एकदम न्यू आपको स्पॉइलर मिल जाता है। यहाँ देखिए एबीएस क्वालिटी का है। यहाँ पर आपको साइड में क्लैम्प की मदद से इसे होल्ड किया गया है। बीच में काफ़ी स्लिम सा आपको एलईडी देखने को मिल जाएगा। रेड कलर का लाइट इसमें आपको ऑन होता हुआ मिलेगा। तो ये जो स्पॉइलर है ये भी यहाँ पर इसमें लगाया गया है, आफ्टर मार्केट है। देखिए साइड में क्लैम्प की मदद से होल्ड किया है। वायरिंग भी इसके अंडरग्राउंड की गई है जाके आपको दिखे नहीं, प्रॉपर फिटमेंट के साथ में ये हो गया आपका बैक साइड का स्पॉइलर। चलिए इसके अलावा हम लोग बात करें तो इस गाड़ी के लिए आपको बैक साइड के बम्पर की प्रोटेक्शन के लिए मिल जाता है बैक स्टील गार्ड। उससे पहले मैं आपको इसका लाइट ऑन करके बताता हूँ स्पॉइलर का। तो यहाँ देखिए ये जो एलईडी है इसका काफ़ी ब्राइट है, नाइट टाइम में और काफ़ी बढ़िया ये ग्लो करता है। तो ये एलईडी स्पॉइलर आपको बोलेरो बी सिक्स के लिए आफ्टर मार्केट मिल जाता है। अब हम बात करेंगे भाई इस गाड़ी के रियर स्टील गार्ड की, जो रियर बम्पर की प्रोटेक्शन के लिए लगाया जाता है। तो यहाँ देख सकते हैं फाइव पोल वाला ये गार्ड है, पूरा का पूरा बैक साइड के बम्पर को प्रोटेक्ट करके रखता है। यहाँ देखिए स्टील मटेरियल का बना हुआ है, प्रॉपर आता है। और सब में इम्पोर्टेंट है इसे लगाने से बैक साइड का जो बम्पर है वो हमेशा के लिए प्रोटेक्ट हो जाता है। तो बढ़िया है, क्वालिटी जेन्युइन है। इसे भी क्लैम्प की मदद से यहाँ पर होल्ड किया गया है। और सब में इम्पोर्टेंट है इसकी क्वालिटी, तो बहुत बढ़िया इसकी क्वालिटी होती है। तो यहाँ आप देख सकते हैं ये है क्लैम्प और इसकी मदद से इसको यहाँ पर होल्ड किया गया है। तो काफ़ी बढ़िया है। स्टील गार्ड फाइव पोल का आपको मिल जाता है आफ्टर मार्केट बोलेरो बी सिक्स के लिए। तो इससे आपके बैक साइड का जो बम्पर है वो प्रोटेक्ट हो जाता है। तो बैक साइड में आप देख सकते हैं, बैक साइड में स्पॉइलर लग चुका है, रियर स्टील गार्ड यहाँ पर लग चुका है। अब देखेंगे जो कंपनी है आपको मड फ्लैप नहीं देती, तो यहाँ देखिए मड फ्लैप लगाया है। टायर के पास में जो कीचड़ वगैरह उछल कर जाता है तो उसके लिए यहाँ पर मड फ्लैप भी लगाया गया। तो सेट ऑफ फोर पीस आता है मड फ्लैप, पंद्रह इंच का ट्यूबलेस टायर के साथ में स्टील व्हील और व्हील कैप कंपनी ने यहाँ पर दिया है, सिल्वर कलर का महिंद्रा के न्यू लोगो के साथ में। यहाँ पर फ्रंट वाला आप यहाँ पर देख सकते हैं, ये है फ्रंट वाला मड फ्लैप। तो टोटल चार मड फ्लैप आपको मिल जाते हैं, तो ये आप लगा सकते हैं। यहाँ देखेंगे ट्यूबलेस टायर के साथ में महिंद्रा का व्हील कैप लगा है महिंद्रा के न्यू लोगो के साथ में। तो ये हो गई भाई आपकी एक्सटीरियर एसेसरीज। अब हम बात करेंगे भाई इस गाड़ी के डोर वाइजर की। तो सेट ऑफ सिक्स पीस मिलता है, ग्लॉसी ब्लैक कलर के डोर वाइजर आते हैं, यहाँ आप देख सकते हैं लगाए गए हैं। रियर साइड में थ्री एम टैप रहता है, उसको निकाल के इसे चिपकाना रहता है। और सब में इंपॉर्टेंट है देखिए बोलेरो का जो ग्राफिक्स है वो यहाँ पर अलग से चिपकाया गया है, तो काफ़ी अट्रैक्टिव लुक इनका आ जाता है। तो सेट ऑफ सिक्स पीस ये आपको डोर वाइजर जिसे रेन वाइजर भी कहा जाता है वो यहाँ पर इंस्टॉल कर दिए गए हैं। तो क्वालिटी आप देख सकते हैं जेन्युइन है, ग्लॉसी ब्लैक कलर है, काफ़ी अट्रैक्टिव इनका लुक है जो कि यहाँ पर हम लोगों ने लगाए हैं। तो total set of six piece आपको ये डोर वाइजर जिसे रेन वाइजर कहा जाता है वो भी आपको मिल जाते हैं। इसके अलावा भी रिसेंटली न्यू वाला आपको देखने को मिल जाएगा Roof रेल। तो ग्लॉसी ब्लैक कलर का देखिए शाइनिंग मटेरियल कितना ज़्यादा शाइन कर रहा है, ये है Roof रेल एबीएस क्वालिटी वाला। इस पर भी बोलेरो का ग्राफिक्स ऊपर से अलग से लगाया गया है। इसकी शाइनिंग आप देखिए कितनी प्यारी है, ग्लॉसी ब्लैक इसे Roof रेल कहा जाता है, अभी रिसेंटली लॉन्च हुआ है। इससे पहले मैट ब्लैक आता था, लेकिन ये जो है ग्लॉसी ब्लैक है। तो इससे जो गाड़ी का लुक है वो बहुत ही ज़्यादा डिसेंट हो जाता है। तो यदि ब्लैक कलर का आपको लगाना है तो देखिए ग्लॉसी ब्लैक कलर का ये Roof रेल आपको बोलेरो बी सिक्स के लिए मिल जाता है आफ्टर मार्केट। तो दोनों साइड में इसका इंस्टॉलेशन किया गया है, काफ़ी बढ़िया है। चिपकाया जाता है इसको, कोई ड्रिल वगैरह नहीं किया जाता है। रियर साइड में थ्री एम टेप रहता है, उसको निकाल के चिपका दिया जाता है रूफ पर। तो गाड़ी देख सकते हैं आप, ओवरऑल हमारी जो एक्सटीरियर लुक है इसका पूरा का पूरा यहाँ पर बढ़िया हो चुका है, एक्सटीरियर एसेसरीज पर डाल चुके हैं। हम बात करेंगे गाड़ी के इंटीरियर, तो इसमें पहले हम लोगों ने डाले हैं लेदर सीट कवर, then उसके ऊपर में ये टॉवल सीट कवर डाले। ये कॉटन फैब्रिक के होते हैं, वॉशेबल होते हैं। और यहाँ देखिए लगने के बाद में इनका लुक कितना जेन्युइन हो गया। तो पूरा सेट आता है, फ्रंट, मिडिल और बैक साइड का हेडरेस्ट के साथ में आता है, कॉम्फी कंपनी का है। और यहाँ देखेंगे तो उसकी क्वालिटी एकदम जेन्युइन है। अभी गर्मी स्टार्ट होने वाली, पसीना वगैरह जो आता है उसको एब्जॉर्ब कर लेते हैं, गाड़ी को हीट करने से भी एक बचाते हैं। और सब में इम्पोर्टेंट है वॉशेबल है, गंदे हो जाए तो निकाल कर वापस से धोकर री इंस्टॉल इसको कर सकते हैं आप। तो काफ़ी बढ़िया ये चीज़ है, टॉवल सीट कवर्स कहा जाता है। ये white colour, grey colour, camel colour, blue colour में अवेलेबल होता है। और बोलेरो के लिए प्रॉपर आ सक आते हैं, जो कि आप यहाँ फिटमेंट देख सकते हैं। नीचे में पहले तो फ्लोर की प्रोटेक्शन के लिए इसमें फ्लोर लेमिनेशन लगाया और उसके ऊपर ये मैटिंग डाली है ड्यूअल टोन कलर की।
अब इससे क्या होता है, आपकी गाड़ी का जो धूल मिट्टी वगैरह है वो इसमें नहीं जाती है, स्मेल वगैरह नहीं आती है। तो देखिए नीचे में पहले बेज कलर का लेमिनेशन लगाया। लेमिनेशन कैसे लगाया जाता है इसका वीडियो ऑलरेडी मैं डाल चुका हूँ, तो आप देखिएगा। यहाँ नीचे में देखेंगे ये जो है प्रॉपरली यहाँ पर ऊपर में मैटिंग डाली है। ये है सिंगल लेन सिस्टम जो कि कंपनी आपको प्रोवाइड कर रही है। अभी नया वाला कैनवुड का हटा के ये सिस्टम आपको अब दे रही है। यहाँ पर स्टीयरिंग कवर आप देख सकते हैं, स्ट्रेचेबल वाला है, सिलाई करके यहाँ पर लगाया गया है। लुक कितना बढ़िया है, ग्रिपिंग इसमें आपको काफ़ी बेहतरीन मिल जाती है और महिंद्रा का न्यू लोगो स्टीयरिंग पे भी आपको देखने को मिल जाएगा। क्योंकि टॉप वेरिएंट है, इसमें आपको फ्लिप की वाला ऑप्शन सेंट्रल लॉकिंग का मिल जाता है। चार स्पीकर्स कंपनी आपको प्रोवाइड करती है। आप चाहे तो इसमें एंड्रॉयड टच स्क्रीन डिस्प्ले डाल सकते हैं। बैक साइड में देखेंगे तो ये जो है रोप है, इसकी मदद से इसको टाइट किया जाता है। तो ये बढ़िया चीज़ है, इसको खोलेंगे तो ये कवर भी निकल जाएगा। हमारा नीचे में बेज कलर का लेदर कवर है और उसके ऊपर में सीट कवर डाले गए हैं टॉवल वाले। बीच में भी मैटिंग आप देख सकते हैं, यहाँ पर काफ़ी बढ़िया तरीके से यहाँ लगाई गई है, इंटीरियर मैचिंग हो जाती है। नीचे में आप लेमिनेशन देख सकते हैं। तो जो लेमिनेशन होता है फ्रंट साइड से लेकर बैक साइड तक पूरे कारपेट को ये कवर करता है। इंस्टॉल करने के लिए सीटों को बाहर निकालना रहता है, then फिर इसे लगाया जाता है। अभी बीच वाली सीट में हमारा जो है आर्मरेस्ट है, तो इसके लिए यहाँ पर चेन दी है। इस चेन को ऊपर करके खोलेंगे तो आपको जो आर्मरेस्ट है वो बाहर आ जाएगा। तो उसका भी यूज़ आप कर सकते हैं इन सीट कवर्स को लगाने के बाद भी। तो यहाँ देख सकते हैं काफ़ी जेन्युइन क्वालिटी है इसकी, कॉटन फैब्रिक से कहा जाता है, प्रॉपर बोलेरो के लिए आता है। और अभी गर्मियों के लिए तो बहुत बढ़िया सीट कवर है जो कि आप अपनी गाड़ी के लिए प्रिफर कर सकते हैं। इसी के साथ साथ जो बैक वाला रो है उसके लिए भी आपको कवर मिल जाता है। देखिए फोल्डिंग वाली बेबी सीट जो है इस पर भी सीट कवर्स लगाए गए हैं। और साथ साथ नीचे में देखेंगे तो यहाँ पर भी ये जो मैटिंग है वो डाली गई है। इसके नीचे में भी आपको कारपेट देखने को मिल जाएगा, लेमिनेशन जिसे मैंने आपको कहा था। तो ये हमारे टॉवल सीट कवर का इंस्टॉलेशन यहाँ पर हो चुका है। अब इसके अलावा एक चीज़ और रह गई है, वो है VIP curtains. VIP curtains cotton covers होते हैं जो कि विंडो पे भी लगाए जाते हैं, पर्दे जिसे हम कहते हैं। तो वो लगने के बाद में गाड़ी टोटली वीआईपी लुक के साथ में हो जाती है। अभी देखेंगे जो साइड फुट स्टेप है उसमें भी यहाँ पर कारपेट ड्रिल करके लगा दिया गया है, धूल मिट्टी इस पर नहीं आती, लुक भी अच्छा लगता है। तो ये जो कारपेट है ये भी आप यहाँ पर देख सकते हैं, दोनों साइड में लगा दिया गया है। तो उसे मैटिंग को कट करके इसके साइज में यहाँ पर ड्रिल करके इस पर ये इंस्टॉल कर दिया गया है। अब हम बात करेंगे वीआईपी कर्टन्स की। तो जो वीआईपी कर्टन्स होते हैं उसे हम पर्दे भी कह, कहते हैं। पर्दे जो होते हैं वो आपको मिल जाते हैं इस गाड़ी के लिए। तो ये जो मेरे हाथ में कवर्स देख रहे हैं ये पंद्रह कवर हैं टोटल। ये पंद्रह कवर आपकी बोलेरो गाड़ी के विंडो पे इंस्टॉल होने वाले व्हाइट कलर के होते हैं। इसे लगाने के लिए ये चेन की रिक्वायरमेंट रहती है। ये चेन विंडो के पास में इंस्टॉल की जाती है और ये स्क्रू की मदद से इसको होल्ड किया जाता है। तो चलिए मैं आपको बताता हूँ कि किस तरीके से आप भी अपनी गाड़ी के अंदर ये पर्दे लगा सकते हैं, क्योंकि अभी गर्मी आने वाली है, डायरेक्ट सनरेज जो गाड़ी के अंदर एंटर करती है उससे गाड़ी हीट भी हो जाती है और गर्मी भी लगती है, तो उसके बचाव के लिए ये पर्दे आपको मिल जाते हैं। इसे आप लगा सकते हैं ईजिली और इंस्टॉल करना इसका बहुत ही आसान है। तो वाइट कलर के ये पर्दे आपको मिल जाते हैं आफ्टर मार्केट। आप ये देख सकते हैं चेन जो है इसके अंदर इसके इसके तरह यहाँ पर इसमें डाला जा रहा है और इस चेन को स्क्रू की मदद से होल्ड कर दिया जाएगा। तो ये जो पर्दे हैं टोटल पंद्रह रहते हैं, हर विंडो में दो पर्दे लगते हैं। बैक साइड का जो डोर है उसमें टोटल तीन पर्दे लगते हैं। तो इस तरीके से पंद्रह पर्दों का ये सेट आपको मिल जाता है। आपको आपकी गाड़ी के लिए चाहिए हो तो बिल्कुल हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं। यहाँ हम देखेंगे ये जो है स्क्रू देखिए इस तरीके से यहाँ पर ये जो होल किया गया है यहाँ पर इसमें जाके ये फिट हो जाता है और इसी तरीके से सारे पर्दों का इंस्टॉलेशन होता है। तो अभी आपको ये एक इंस्टॉलेशन मैं आपको बताता हूँ, इसी तरीके से बाकी सारे पर्दों का इंस्टॉलेशन भी होगा। नेट इसका एकदम बढ़िया है, देखिए आप भी खुद भी इसे इंस्टॉल कर सकते हैं। और सब में इंपॉर्टेंट है ये कॉटन वाले हैं, वॉशेबल है, गंदे हो जाते हैं तो निकाल कर धोकर वापस से री इंस्टॉल कर सकते हैं। तो देखिए इस तरीके से नीचे वाली एक चेन और आती है और इसके पर्दों के अंदर से ये निकल कर ये भी इंस्टॉल हो जाती है। तो इंस्टॉलेशन काफ़ी इजी रहता है। अब इसे लगाना क्यों ज़रूरी है, तो अब जो डायरेक्ट सन रेज है, अभी समर सीजन स्टार्ट होने वाला है, धूप बहुत तेज़ होने वाली है, तो उसके लिए आप ये लगा सकते हैं। देखिए इस तरीके से पूरे विंडो का ये कवर कर लेता है और विंडो आपको पूरी कवर नहीं करनी तो देखिए इसमें एक रस्सी भी रहती है जिसको इस तरीके से आप टाइट कर देंगे तो काफ़ी बढ़िया लुक भी आ जाता है। तो ये जो पर्दे हैं बोलेरो बी सिक्स के लिए प्रॉपर आपको आफ्टर मार्केट मिल जाते हैं। इसमें डिफरेंट डिफरेंट कलर्स भी आते हैं, white colour, beige colour, golden colour, purple colour, सारे कलर्स में अवेलेबल होते हैं। लेकिन एक बढ़िया लुक आपको वाइट कलर में ही मिलता है क्योंकि वाइट कलर की गाड़ी है, वाइट कलर की ये जो पर्दे हैं काफ़ी अट्रैक्टिव लुक देते हैं। अब यहाँ आप देखिए इनकी क्वालिटी मैं आपको दिखा देता हूँ। तो नेट वाले ये पर्दे हैं जो कि काफ़ी प्रीमियम क्वालिटी की हैं, आप देख सकते हैं पूरा नेट है यहाँ पर, ये देखो। और इसमें आप अगर ग्लास को ओपन भी करते हैं ना तो इसमें जो एयर है वो भी ईजिली पास हो जाती है। और सब में इंपॉर्टेंट इसे लगाने से ट्रैफिक पुलिस आपका चालान वगैरह भी नहीं करती। तो देखिए ये हमारे पर्दे कुछ इस तरीके से दिखते हैं लगने के बाद में। तो इसी तरीके से हर विंडो में ये दो पर्दे लगेंगे और बैक साइड का जो डोर है उसमें तीन पर्दे लगेंगे। तो इसी तरीके से पंद्रह पर्दों का इंस्टॉलेशन इसमें होने वाला है। बैक साइड में आप देख सकते हैं ये तीन पर्दे लगाए गए हैं, चेन की मदद से इसको भी होल्ड किया गया है और इसी तरीके से सभी विंडो पे भी इसका इंस्टॉलेशन होने वाला है। तो आपने Mahindra Bolero B six variant गाड़ी खरीदी है और इसमें लगाना है एसेसरीज, और ये वीडियो से आपको कोई एसेसरीज पसंद आ रही है तो बिल्कुल आप हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं। मेरा डिस्क्रिप्शन में व्हाट्सएप नंबर शेयर किया गया है जिस पे आप मुझसे व्हाट्सएप पे मैसेज डाल के इन चीज़ों की प्राइस से रिलेटेड जानकारी ले सकते हैं। और आपको ये चीज़ चाहिए तो बिल्कुल हमसे कांटेक्ट भी कर सकते हैं, इसे हम आपको आपके एड्रेस पे होम डिलीवर करा देंगे। तो ये आपने देखा कि बोलेरो बी सिक्स गाड़ी के लिए आफ्टर मार्केट बहुत सारा सामान मिल जाता है, वो भी कम कीमत में। तो भाई वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट करके जरूर बताएगा और भाई चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। मिलता है ऐसे नेक्स्ट वीडियो के साथ में, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद, जय भारत।